तो देखिए फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने आप लोगों को बिहार करंट अफेयर्स एमसीक्यू का पार्ट तीन तक कराया और उम्मीद करता हूँ कि इससे पहले आपने देखा होगा। और अगर आपने हमारे नोट्स वाला जो सीरीज़ देखा है तो बहुत अच्छी बात है, जिसमें मैंने आपको अभी तक बारह पार्ट कराए, अभी उसके और पार्ट्स आएंगे। तो अगर आप लोगों ने उसको देखा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट बना हुआ बिहार करंट अफेयर्स दो हज़ार चौबीस करके, आप उसमें जाकर के सारी वीडियो को देखिए और इससे पहले वाले एमसीक्यू के तीन पार्ट ज़रूर देख लेना। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को आखिरी तक देखिए और देखिए पच्चीस क्वेश्चन में से आप कितना सही कर पाते हैं। मेरा टारगेट रहेगा कि आप बाईस से ज़्यादा क्वेश्चन सही करो, तभी मुझे लगेगा कि हाँ आपने अच्छे से वीडियो को देखा। तो सबसे पहला प्रश्न ये आता है कि किस आईआईटी को लागत प्रभावी इन्वर्टर के लिए पेटेंट प्रदान किया गया। तो बिहार का आईआईटी जो पटना है, इन्होंने एक पोर्टेबल इन्वर्टर बनाया है। तो यहाँ पे सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, जो कि हाल ही में पेटेंट कराया है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। सेकेंड क्वेश्चन हमारा बनता है कि बिहार में कितने महीने की सज़ा वाले लोग पंचायत चुनाव नहीं लड़ सकेंगे। ये प्रश्न भी आपको बताया गया था कि अब अगर बिहार में कोई व्यक्ति छः महीने तक की सज़ा भी पाया है तो वो लोग पंचायत चुनाव नहीं लड़ सकते। तो यहाँ पे सही आंसर सी होगा। अगला प्रश्न आता है कि बिहार में नालंदा विश्वविद्यालय का नया परिसर कहाँ स्थित है, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किया है। और मैं आपको बता दूं कि इसका जो उद्घाटन किया गया वो आपका उन्नीस जून को किया गया, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, उन्नीस जून दो हज़ार चौबीस को किया गया राजगीर में, ऑप्शन सी राजगीर में। अगला प्रश्न कि वित्त वर्ष तेईस चौबीस के, यानी पिछले वर्ष की बात की जा रही है, वित्त वर्ष तेईस चौबीस के दौरान राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, जिसे हम लोग नाबार्ड के नाम से जानते हैं, नाबार्ड के द्वारा बिहार को दी गई कुल वित्तीय सहायता कितनी थी। तो मैंने आपको बताया था कि पिछले वर्ष तेईस चौबीस में वित्तीय जो सहायता दिया गया था नाबार्ड के द्वारा बिहार को, वो दस हज़ार तीन सौ बहत्तर, दस हज़ार तीन सौ बहत्तर दशमलव आठ छः करोड़ रुपए था। अच्छा, लेकिन अगर हम बात करें कि वित्त वर्ष चौबीस पच्चीस के दौरान, चौबीस पच्चीस के दौरान कितनी अनुमान रखा गया है कि नाबार्ड के द्वारा बिहार को ये सहायता मिलेगा, तो दो सौ तैंतालीस ज़ीरो तिरानवे, ये इतना करोड़ की बात की गई है, दो सौ तैंतालीस ज़ीरो तिरानवे करोड़ रुपए जो कि सहायता प्राप्त होने का अनुमान लगाया गया, राइट। चलिए नेक्स्ट आता है कि बिहार सरकार के अनुसार जीएसटी संग्रह बढ़ाने के लिए प्रमुख क्षेत्र कौन सा है। तो बिहार सरकार के अनुसार जीएसटी संग्रह बढ़ाने के लिए जो प्रमुख क्षेत्रक है वो है औद्योगिक क्षेत्रक, ठीक है, औद्योगिक क्षेत्रक ऑप्शन बी।
नेक्स्ट प्रश्न में बढ़ते हैं। अगला सवाल आता है कि बिहार सरकार द्वारा प्रदान किया जाने वाला कितना प्रतिशत आरक्षण पटना उच्च न्यायालय के द्वारा रद्द कर दिया गया? तो पटना उच्च न्यायालय के द्वारा हाल ही में कितना प्रतिशत आरक्षण दिए जाने का जो बात की गई थी उसको रद्द कर दिया गया 65 प्रतिशत। ठीक है, 65 प्रतिशत इसको रद्द कर दिया गया, ऑप्शन सी। नेक्स्ट आता है कि बिहार में पटवा टोली गांव को क्या उपनाम दिया गया? काफ़ी चर्चा में है पटवा टोली, क्यों चर्चा में था? तो यहाँ पे आपको बताया गया कि हर साल काफ़ी बच्चे जो कि आईआईटी क्लियर करते हैं, तो इसलिए इसको आईआईटी फैक्ट्री के नाम से जाना जाता है, द आईआईटी फैक्ट्री। ठीक है, पटना के पटवा टोली जो है गया में स्थित है, बिहार के पटवा टोली गांव। नेक्स्ट आता है कि Bihar state power holding company limited ने एआई संचालित डेटा एनालिटिक्स के माध्यम से ऊर्जा चोरी और राजस्व रिसाव को कम करने के लिए किसके साथ साझेदारी की है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर बनेगा बिजली के साथ। ठीक है, बिजली जो संस्था है इसके साथ समझौता किया गया बिहार सरकार के द्वारा। नेक्स्ट आता है कि स्वास्थ्य श्रेणी में महिला उदाहरण पुरस्कार यानी वुमेन एग्जाम्पलर अवार्ड प्राप्त करने वाली रूमी परवीन, रूमी परवीन बिहार के किस जिले से हैं? मैंने अभी आपको चार पार्ट कंप्लीट कराए थे बिहार के प्रमुख चर्चित व्यक्ति 2024 के रिगार्डिंग, और साथ ही साथ मैंने उसका मास्टर वीडियो भी आपको प्रोवाइड करा दिया है। तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो ज़रूर चेकआउट कर लेना, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चंस आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। आपको पता ही है कि पेपर में हमेशा हर साल व्यक्तियों से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि उनका ज़िला कौन सा था या फिर उनका संबंध किस क्षेत्र से है, क्यों वो चर्चा में है करंट के रिगार्डिंग, तो आप उसको ज़रूर देख लेना, उसमें मैंने कवर किया हुआ है। तो देखिए, रूमी परवीन के बारे में आपको बताया गया था कि बिहार के ये किशनगंज से बिलोंग करती हैं, जिनको हाल ही में वुमेन एग्जाम्पलर अवार्ड दिया गया स्वास्थ्य श्रेणी में। ठीक है फ्रेंड्स, तो इनको याद रखना। इसके बाद नेक्स्ट हमारा प्रश्न आता है कि हाल ही में किस कंपनी ने बिहार से जीआई टैग वाली शाही लीची के लिए भारत की पहली डी टू सी डिलीवरी सेवा शुरू की है? तो डी टू सी डिलीवरी सेवा शुरू किया गया शाही लीची के लिए Amrapali foods limited, option B हो जाएगा सही आंसर। मिर्चा चावल को जीआई टैग दिया गया था पश्चिमी चंपारण के, मतलब पश्चिमी चंपारण में। और पश्चिमी चंपारण में एक मैंने एक चीज़ और भी बताया था कि कुमार बाग में टेक्सटाइल पार्क स्थापित करने की घोषणा की गई है। ठीक है, नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश और बिहार के उन शहरों का नाम बताइए जिनके नाम पर मंगल ग्रह पर हाल ही में खोजे गए क्रेटरों का नाम रखा गया। तो ये भी प्रश्न हमने आपको बताया था। उत्तर प्रदेश की बात करें तो मुरसान हो जाता है और बिहार की बात करें तो हिलसा, और हिलसा जो है वो नालंदा में पड़ता है, ये भी याद रखेंगे क्योंकि पूछा जा सकता है। बिहार के किस जिले के कोसी क्षेत्र के कोखना गांव हाल ही में चर्चा में है? कोखना गांव के निवासियों ने बाढ़ प्रबंधन के संबंध में सरकारी उपेक्षा के कारण सभी राजनीतिक दलों के खिलाफ आक्रोश में 2024 के चुनावों का बहिष्कार किया है।
मतलब कि 2024 का जो चुनाव हुआ उसमें इस गांव के, के कोई भी व्यक्ति ने भाग नहीं लिया है, पार्टिसिपेट नहीं किया लोकसभा चुनाव में। तो कोखना गांव जो है वो किस जिले में पड़ता है? सुपौल जिले में, ठीक है, सुपौल जिले में। ये याद रखिएगा, आने वाले पेपर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा कोखना गांव। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि बिहार के किस शहर ने रूसी सेना और यूरोपीय बाजारों के लिए जूते बनाने की मान्यता प्राप्त की है? तो सोच सकते हैं आप लोग कि बिहार का वो हाल ही में चर्चित जिला, चर्चित शहर जो है हाजीपुर, इसने रूसी सेना और यूरोपीय बाजारों के लिए जूते बनाने का मान्यता इसको मिला है हाजीपुर को, तो ऑप्शन सी हो जाता है। जुब्बा साहनी जिन्हें हाल ही में एक, जिन, जिन्हें 11 मार्च 1944 को फांसी दी गई थी, इनके नाम पर किस स्थान पर एक पार्क और रेलवे स्टेशन है? मतलब चर्चा में है जुब्बा साहनी। तो ध्यान रखना है कि ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे उस वक्त के, बिहार से बिलोंग करते थे, जिनका संबंध मुजफ्फरपुर से था, ठीक है, मुजफ्फरपुर। बिहार के किस ज़िले में गंगा नदी पर एक फ्लोटिंग रेस्टोरेंट बनाने की योजना की गई है? बिहार के किस ज़िले में गंगा नदी पर एक फ्लोटिंग तैरता हुआ रेस्तरा जो कि बनाने की यानी रेस्टोरेंट बनाने की बात की गई है? तो ये है भागलपुर, ठीक है, भागलपुर। अगला प्रश्न आता है कि केंद्र ने वित्त वर्ष 25 के लिए मनरेगा मजदूरों की दरों में 3 से 10 प्रतिशत की बढ़ोतरी की अधिसूचना जारी की है। वित्त वर्ष 24-25 में बिहार में मनरेगा मजदूरों को कितना मिलेगा, यानी उनकी दैनिक मजदूरी जो कि कितनी होगी बिहार में मनरेगा मजदूरों की? तो 245, ठीक है, 245 ऑप्शन डी होगा, 245 रुपये। अप्रैल 2024 को बिहार राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा पर्यावरण संरक्षण एवं पारिस्थितिकी विकास में जन भागीदारी को लेकर के कौन सा कार्यक्रम आयोजित किया गया था? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा? इनसे मिलिए कार्यक्रम, ठीक है, इनसे मिलिए कार्यक्रम किया गया था। और इसमें एक मुख्य अतिथि जो आए थे पर्यावरणविद, उनका नाम क्या है याद रखना है कि पद्म भूषण वो प्राप्त करता है, पद्म भूषण डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी, ठीक है, अनिल प्रकाश जोशी, ये चीज़ याद रखना है, ठीक है। चलिए, अच्छा नीतीश क्या है हाल ही में आपको पता ही है, हाल ही में नीतीश नामक एक डिवाइड, डिवाइस कह सकते हैं, डिवाइस मतलब कि एक उपकरण है जिसको लॉन्च किया गया है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा। ये क्या है कि वज्रपात, चक्रवात और अन्य प्राकृतिक आपदाओं के कारण होने वाली जो क्षति हो उसको रोकने के लिए, मतलब पहले ही अनुमान के लिए ये नीतीश को लॉन्च किया गया। नेक्स्ट आता है कि मार्च 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बिहार की मैथिली ठाकुर को निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार मिला? तो मैथिली ठाकुर का संबंध बताया है मैंने, मधुबनी से ये बिलोंग करती हैं, जिनको हाल ही में राष्ट्रीय रचनाकार पुरस्कार से नवाजा गया है, ठीक है, राष्ट्रीय रचनाकार पुरस्कार से इनको नवाजा गया, तो ये पॉइंट याद रखना है। देखिए ऐसे कह सकते हैं राष्ट्रीय रचनाकार पुरस्कार 2024 के तहत इनको स्वच्छता राजदूत पुरस्कार दिया गया, ठीक है, तो ये पॉइंट याद रखना है। नेक्स्ट हमारा आता है कि हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार जल स्रोतों के संरक्षण के मामले में कौन सा जिला शीर्ष स्थान पर है?
तो ये भी मैंने आपको बताया था कि हाल ही में जल संरक्षण का एक रिपोर्ट आया है जिसमें सबसे ज़्यादा जो है संरक्षण के मामले में टॉप पर बक्सर आता है, ठीक है, फर्स्ट नंबर पर बक्सर। सेकेंड रैंक पर बात करें तो हमारा जिला रोहतास, और थर्ड रैंक पर अगर हम देखें तो थर्ड रैंक पर जहानाबाद आएगा, ठीक है, जहानाबाद। तो ये तीन रैंकिंग आपको याद रखना है। जल स्रोतों के संरक्षण में बक्सर टॉप पर है, रोहतास सेकेंड और थर्ड नंबर पे जहानाबाद। नेक्स्ट प्रश्न देखने को मिलता है कि बिहार राज्य निवेश प्रोत्साहन बोर्ड ने दो स्थानों पर इथेनॉल संयंत्र के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। ये दोनों संयंत्र जो हैं वो किस जिले में स्थित होंगे? तो ये दोनों संयंत्र जो लगाया जाएगा वो आपका गोपालगंज के अंतर्गत, ठीक है। गोपालगंज में कौन सा महोत्सव मनाया जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट महोत्सव है, नाम उसका बताइए जल्दी से कमेंट करके। नेक्स्ट प्रश्न आता है कि भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण बिहार के एक हवाई अड्डे पर एक नया टर्मिनल भवन बना रहा है जिसे ऐतिहासिक स्थल के समान बनाया गया है। नया टर्मिनल भवन किस ऐतिहासिक स्थल के अनुरूप बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा दरभंगा किला के अनुरूप, ठीक है, दरभंगा किला, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच नियुक्त किए गए हरेंद्र सिंह मूल रूप से बिहार के किस जिले से हैं? तो देखिए, राष्ट्र, भारतीय राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के इनको कोच बनाया गया हरिंदर सिंह को, और इनका संबंध बिहार के सारण डिस्ट्रिक्ट से है, ठीक है, सारण डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। अगला प्रश्न कि 22 मार्च 2024 को बिहार दिवस कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो प्रत्येक वर्ष 22 मार्च को बिहार दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं। तो इस वर्ष 2024 में कौन सा वर्षगांठ था? तो 112वीं वर्षगांठ मनाई गई, ठीक है, 112वीं। बिहार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के सचिव कौन हैं जिन्होंने इंडोनेशिया में आयोजित प्रतिष्ठित जाकार्ता फ्यूचर्स फोरम को संबोधित किया? इंडोनेशिया में आयोजित प्रतिष्ठित जाकार्ता फ्यूचर्स फोरम को संबोधित किया, इनका नाम वंदना प्रेसी होगा, ठीक है, वंदना प्रेसी, ऑप्शन सी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की रेगुलर वीडियो देखने के लिए। नेक्स्ट प्रश्न आता है कि प्रियांश ने शंघाई चीन में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाजी विश्व कप 2024 के स्टेज फर्स्ट में दो पदक जीते। तो बताना है आपको कि प्रियांश का संबंध बिहार के किस जिले से है? प्रियांश का संबंध बिहार के किस जिले से है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बेगूसराय, ठीक है, बेगूसराय। अब आप ये मुझे बताइए कि प्रति व्यक्ति आय के मामले में, प्रति व्यक्ति आय के मामले में बेगूसराय का कौन सा स्थान है? ठीक है, बेगूसराय का कौन सा स्थान आता है, ये आप कमेंट करके बताना, ठीक है फ्रेंड्स। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखें तो देख लीजिएगा। चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लिए, और साथ ही साथ बिहार करंट अफेयर्स की सभी पीडीएफ चाहिए आपको तो आप हमारे एप्लीकेशन पर जा सकते हैं, पीडीएफ आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। आप 70th BPSC का बैच या फिर बिहार स्पेशल का बैच, दोनों में से कोई ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको बिहार करंट अफ़ेयर्स मिल जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.